हाई मैसल्फ नवीन अगेन आप देख रहे हैं मुझे कोटा ग्लासेस के चैनल पर मुझे पता बूर हो गया हूंगे आप मेरी इस लाइन से मैं हमेश्वा हर वीडियो में यह लाइन गोलता हूं प्लीज कॉमेंट कीजिए कोई special creative नई लाइन के लिए नीचे ताकि मुझे उसका इस्तेमाल करूँ और आपका नाम भी mention करूँगा कि यह लाइन दी गई है इसके दुरू इस person ने हम लोगो वी suggest के उसका नाम भी मैं mention करूँगा और next time मैं उसी लाइन का इस्तेमाल करूँग पर वो positive और अच्छी line होनी चाहिए राइट आज का जो topic है basically हम लोग उसके अंदर sexual mode of reproduction के बारे में study करेंगे कि जो reproduction है उस reproduction के दो पार्ट होते हैं asexual mode और sexual mode asexual mode यानि की जो asexual वाला type है वो हम लोग complete कर चुके हैं इस वीडियो में हम लोग sexual mode के बारे में study करेंगे कि sexual reproduction क्या होता है या sexual reproduction जो है basically इसके बारे में क्या क्या detail है उसके बारे में हम लोग chapter के अंदर study करेंगे दिखिए जब मैंने basics वाले videos अपने upload किये थे और उन basics के अंदर मैं sexual reproduction के बारे में बहुत जादा detail के बारे में बहुत जादा detail आपको लोगों को समझाई थी मैंने तो मैं आपको एक बार और हलका सा indicate करते था हूं कि sexual reproduction होता क्या है देखिए sexual reproduction multi-cellular complex organisms के अंदर होता है और यह multi-cellular complex organism होते हैं इनके अंदर बहुत सारे different type का cell होता ह तो उसको डवलप करने के लिए आपको पता है कि वो क्या होती है फीमिल ज्म सेल फीमेल गेमेट बोल दो या female sex cell बोल दो, या female reproductive cell बोल दो, वो क्या होती है, egg cell होती है, मैं दुबारा बूर रहा हूँ, इस chapter के अंदर हम लोग basically क्या पढ़ रहे है, sexual reproduction पढ़ेंगे, कि sexual reproduction कैसे होता है, क्योंकि ये sexual हम लोग complete कर चुके है, sexual reproduction को समझाने से पहले मैं आपको बता रहा हूँ कि sexual reproduction की need क् पढ़ी, ये सब ऐसे तो मैं सारे basics मैं अलड़ी बता चुका हूँ, सिर्फ revision बता रहा हूँ, कि ये reproduction का जो mode है, वो multicellular complex organism के अंदर होता है, क्योंकि multicellular complex organism के अंदर बहुत सरी different type की cell होती है, तो वो इतनी different type की cell है, वो सिर्फ sexual reproduction से ही बन सकती है, क्योंकि आपको बता है human being का, अगर example और male और female है, इन کے अंदर की special cell होती है उनको हम क्या बोलते है, sperm cell female के अंदर special cell होती है, उसको क्या बोलते है, excel ये क्या करते है, sexual reproduction के through ही, आपस में क्या करते है, मिल पाते हैं, याने की fuse हो पाते है, जिसको हम क्या बोलते है, fertilization, और एक नया cell बनाते होती है, जाइगाट और जाइगाट ही अकेला एक लाता सेल है जिसके अंदर capability होती है further divide करेगा और human being के अंदर जितनी भी different type की सेल होती है उसको वो बना लेगा और further यह embryo में convert हो जाएगा और एक नया individual develop हो जाएगा यही basically sexual reproduction है sexual reproduction में दो अलग-अलग organism male और female का requirement होता है और उनकी sex cells को fuse होना होता है fertilization करना होता है और एक नई cell बनाना पड़ता है जिसको बोलते हैं जाइगाट और जाइगाट के अंदर ही सारी capability होती है जो human body की सारी different type की cells को बना सकता है divide or growth करके ताकि एक नया individual बन सके यह सब मैं अपने basics videos में डाल चुका हूँ तो मैं आज जो start कर रहा हूँ वो यह है कि मैंने आपको बता दिया कि basics क्या है किसके sexual reproduction के तो आज मैं आपको जो main चीज़ है अभी तक मैंने discuss नहीं करती वो मैं discuss कर रहा हूँ इस video के अंदर देखिए sexual reproduction के अंदर दो basic चीज़े होती है जो चलती है जो दो basic चीज़े होती है sexual reproduction के अंदर वो क्या करती है रन करती है और वो क्या है एक तो होता है formation of gamits क्या होता है formation of gamits एक चीज़ तो यह होती है formation of gamits formation of gamits का मतब होता है कि male के अंदर sperm cell का बनना female के अंदर excel का बनना तो basic funda क्या है sexual reproduction का sexual reproduction के अंदर दो process mainly चलते है एक तो होता है formation of gamet इनकी पहले तो क्या होगा gamets बनेगे male के अंदर sperm cell बनेगा female के अंदर क्या बनेगा excel बनेगा और यह जिस process को दुरू बनते है उस process को हम लोग क्या बोलते है meiosis क्या बोलते है meiosis meiosis actually क्या है cell division का टाइप है किसका टाइप है cell division का टाइप sperm क्या excel egg क्या excel तो sperm cell क्या होती है एक से चार बनती है clear है क्या तो उस process को बोलते है meiosis egg भी एक से क्या बनती है चार बनती है तो इसको क्या बनते है meiosis process यानि एक cell से चार cell बनेगा उसे meiosis process बोलते हैं तो sperm cell भी यही process अपनाता है XL भी यही अपनाता है मैं क्या बता रहा हूँ sexual reproduction के अंदर दो basic event होते हैं दो basic process होते हैं पहला gamut बनते हैं male के अंदर sperm बनेगा female के अंदर क्या बनेगा XL बनेगा meiosis process के तरूँ and female gamut fusion of male and female gamut यही last जो इसका process होता है वो यही होता है यही sexual reproduction के अंदर जो दूसा पार्ट होता है working part या event होता है वो ही होता है कि यह जो male और female gamut है वो क्या होंगे fuse होंगे क्या होंगे fuse होंगे और इन दोनों के fusion का हम लोग क्या बोलते हैं fertilization क्या बोलते हैं fertilization fertilization राइट इन दोनों के fusion का हम लोग क्या बोलते है fertilization बोलते हैं तो यह दो basic event है आपको ध्यान रखना है sexual reproduction के अंदर एक तो gamut का बनना और दूसा उनका fuse होना अब आगे जो है वो मैं आपको बता देता हूँ अब आगे में क्या बताना चाहरा हूँ देखिए आगे का जो टॉपिक है वो ऊतना से बता रहा हूँ कि जो fertilization process है यह बता male और female kinet का future इसलन बोलते हैं िश्वर क्या बता दो टाइट का होना होता है एक होता है internal fertilization एक क्या होता है internal fertilization और एक जो Fertilization का टाइप होता है उसको बहुता है External Fertilization External Fertilization Actually ये दो टाइप मैंने कैसे divide किये मैं बता देता हम आपको कैसे divide किये ये male और female gamit जब fuse होते हैं तो वो जगे कौन सी है वो depend करती है वो जगे कौन सी है उस जगे के basis पर वो Fertilization का नाम रखा जाता है कि Fertilization Internal के लाएगा कि External Fertilization के लाएगा मैं बताता हूं कैसे अगर male gamit और female gamit यानि Axel और Spam Cell अगर दोनों meet कर रहे हैं fuse हो रहे हैं मतलब उनके 20 में Fertilization हो रहा है पर ये fusion उन दोनों का कहा हो रहा है female की body के अंदर किसके अंदर female की body के अंदर तो ऐसे Fertilization को बोलते हैं Internal Fertilization और अगर male gamit और female gamit यानि Sperm Cell और Axel क्या होते हैं अगर meet कर रहे हैं fusion कर रहे हैं यानि Fertilization कर रहे हैं पर वो अगर outside दा female body है female body के अगर वो बाहर कर रहे हैं तो अगर वो female body के बाहर आपस में मिल रहे हैं तो ऐसे Fertilization को क्या बोलते हैं External Fertilization क्या बोलते हैं External बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा कि इसका मतलब क्या होता है देखें human beings के अंदर अगर मैं बात करूँ तो male और female के बीच में वो female के अंदर चली जाती है और वहाँ पर जाकर के वो sperm cell female की act cell से क्या करता है fuse करता है यानि कि मिलता है fallopian tube के अंदर वो आगे मैं डिसकस करूँ हूँ fallopian tube क्या होता है वहाँ जाकर के वो क्या करता है meet करता है मिलता है यानि कि जो meeting हो रही है वो female body के अंदर हो रही है तो human beings के अंदर जो fertilization हो रहा है वो कौन सा वाला हो रहा है? internal fertilization, right? जबकि मैं आपको fishes के अंदर अकर मैं बात करूँ तो fishes के अंदर क्या होता है? external fertilization होता है क्योंकि जो male fish और female fish जो होती है पानी के अंदर वो अपने जो male gamit है जिसे male fish है तो वो अपना male gamit जो है पानी में drop कर देती है और जो female जो हमारी fish है वो अपना excel या female gamit जो बोल सकते हो वो भी can't drop कर देती है पानी में drop कर देती है तो पानी के अंदर ही male gamit या sperm cell और female gamit या एक्सल घूम रहे होते हैं और वो आपस में फ्यूज कर जाते हैं यानि कि मिल जाते हैं यानि कि her 181 कि अंका हो जाता है तो यह फीमेल की अंदर में बाइचां या यह झाली को थेल्गा इगा अब इसके बाद मैं Each व्हें कि हमारा क्या है कि sexual reproduction हम लोगों को plants में पड़ना है और और animals में पढ़ना है, animals यह नहीं कि human beings में पढ़ना है, वो topic में बाद में लूँगा, अभी जो मैं topic पढ़ा रहा हूँ, वो यह पढ़ा रहा हूँ कि sexual reproduction हम लोगों किस में पढ़ना है, plants में पढ़ना है, और plants में भी जो सबसे developed plants हैं, सिर्फ वो ही sexual reproduction को करते हैं, और वो सबस में हो जाता हूँ, आप इसका screenshot ले लिजिए, ताकि मेरा board के लिए हो जाए, ताकि मैं आपको बता सकता हूँ, अब इसका screenshot ले लिजिए, one, two, three, आपने screenshot ले लिया होगा, अब जो topic हम start कर रहे हैं, वो मैंना भी बताया था, कि हम लोग sexual reproduction अप्लांट्स में पढ़ेंगे, और plants में भी sexual reproduction कौन करते हैं, angiosperms करते हैं, एक category होती ही plants की, angiosperms उनी के अंदर sexual reproduction हो पाता है, क्योंकि sexual reproduction के लिए आपको male reproductive organ और female reproductive organ की जरुवत पढ़ती है, और male reproductive organ और female reproductive organ से flowers के अंदर मिलता है, किसके अंदर मिलता है, flowers के अंदर, और वो plant की category जो flower रखती है, वो सिरफ angiosperm होती है, कौन होती है angiosperm right, angiosperm का नाम सुना होगा वैसे भी 9th class के अंदर जब आपने diversity पढ़ा होगा science chapter के अंदर, biology के अंदर तो आपको बताया था, plant diversity पढ़ा होगा, तो plant diversity के अंदर बताया था कि plant की 5 type का क्या होता है, divisions होता है 5 categories होती है जिसमें सबसे पहले को आते है, thallophyta then briophyta, then teradophyta then gymnosperm, और last में सबसे developed species होती है plant की सबसे developed division होता है category होता है, उसको बोलते है angiosperm क्योंकि angiosperm ही अकेली इकलाओती है ऐसी category है, जो flower रखती है इसलिए angiosperm को flowering plants भी बोलते हैं क्या बोलते हैं, flowering plants अब इनके अंदर flowers हैं, तो male reproductive organ भी होगा, female reproductive organ भी होगा और जिनके अंदर ये दोनों organ हैं तो उनी के अंदर क्या मिलेगा, sexual reproduction मिलेगा तो हम लोग flowering plants के अंदर sexual reproduction पढ़ने जा रहे हैं यानि कि बोल सकते हैं कि angiosperm के अंदर हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं sexual reproduction पढ़ने जा रहे हैं क्योंकि flowers के अंदर ही क्या मिलेगा आप लोगों को, male reproductive organ या female reproductive organ मिलेगा और आप लोगों को एक चीज और बता दू देखिए, angiosperm जो होता है angiosperm का नाम भी आप लोगों को समझ में आता होगा कि angiosperm का मतलब क्या होता है देखो, angiosperm angiosperm, sperm का मतलब होता है बटा seeds और angiosperm का मतलब होता है covered in fruits covered in fruits covered in fruits यानि कि angiosperm plant का वो division है, वो category है जिनके अंदर seeds जो होता है वो fruits के अंदर क्या रहता है, cover रहता है जो seeds जो बनेगी इनके अंदर वो किसके अंदर cover रहता है, fruits के अंदर cover रहता है उनको हम लोग क्या बोलते है, angiosperm इसको मैं बाद में बहुत अच्छे से explain करूँँगा जो ये term लिखा उसको समझाऊँगा पर आप ध्यान दीजेगा, angiosperm कौनसी category है flowering plants, जिसके अंदर flowers होते है और जिनके अंदर flowers होते हैं, उनके अंदर ये दोनों organ मिलते हैं male और female और जिनके अंदर दोनों organ मिलते हैं, उनी के अंदर sexual reproduction देखने को मिलता है अब मैं आपको बता दूँ कि angiosperm में जो plants की category होती है, वो दो type की होती है right, दो type की category होती है सर कैसे, कुछ flowers ऐसे होते हैं जिनके अंदर दोनों के दोनों reproductive organ देखने को मिल जाएंगे angiosperm के plant की category बता रहा हूँ कुई सी भी flower को उठा लेना तो कुछ flowers ऐसे दिखेंगे जिनके अंदर दोनों ही reproductive organ मिल जाएंगे आपको, male भी मिल जाएगा और female reproductive organ भी मिल जाएगा तो पेटा ऐसे flowers को हम लोग क्या बोलता है bisexual flowers बोलता है क्या बोलता है bisexual flowers बोलता है मैं दुबारा बोल रहा हूँ angio sperm के जो plants होता है उनका कोई plant उठाना उसका कोई flower उठाना तो flower दो टाइप की होता है एक flower ऐसा होता है जिसके अंदर दोनों आपको reproductive organ दिख जाएंगे male भी और female भी उनको बोलता है bisexual flowers सबसे actually बहुत important है paper में board में बहुत बर पूचा गया है क्या पूचा गया है example पूचे गया है कि bisexual flowers जिनके अंदर मिलते हैं उन plant species के नाम बताइए तो इसमें आप लोगों को ध्यान लखना है rose जो है इसका example है बहुत important lily इसका example है और भी दो example इसके अंदर दे रखे हैं अच्छे examples दे रखे है lily दे रखा है rose दे रखा है hibiscus और mustard sarso एक दे रखा है hibiscus hibiscus और एक दे रखा है इसका example mustard mustard मतलब sarso तो ये चार example में आपको दो तो at least learn ही कर लीजेगा rose और lily rose और lily ये दो फूल है इनको ध्यान लख लेजेगा rose और lily hibiscus learn करना है तो learn कर लेजे sarso आपको ध्यान लेजेगा mustard ये जो plant की species है इनके जो flowers होते हैं वो bisexual होते हैं इनके अंदर दोनों reproductive organ मिलते हैं और कुछ flowers ऐसे होते हैं जिनके अंदर एक ही reproductive organ मिलेगा या तो male मिलेगा या female मालगे ये flower है इसके अंदर reproductive organ देखा तो एक ही मिलेगा या तो वो male होगा या फिर वो क्या होगा एक्जांपल पूछा जाता है इन फलों की species को धियान लगे यह दो फल की species हैं, दो fruit की species हैं, जो हम लोग daily basis पे, daily basis पे इंदर संद कि हम लोग hemen mix, इन फलों का इस्तिमाल करते हैं, इन fruits को daily basis पे, या मतलब maximum time भालो हम लोग इन fruits को खाते हैं, ध्यान अख लेना, fruits दिमाग में ध्यान अख लेना, ऐसे दो fruits, जो हम लोग गर्मियों के अं होते हैं, उनके जो flowers होते हैं, वो कैसे होते हैं, unisexual, और दोनो fruits में लिख देता हूँ, एक fruit है watermelon, जिसके जो flower होते हैं, वो unisexual होते हैं, और दूसरा जो है papaya, papita, ये दो example आप लोग learn कर लेना, दोनों ही fruits है, watermelon और papaya के flower, unisexual होते हैं, आप लोगों को I hope समझ में आया होगा, अब मैं आपको next topic की तरब लेकर के चल रहा हूँ, next topic हमारा क्या है, basically हम लोगों को flower की detail पढ़नी है, किसकी detail पढ़नी है, flower की, तो मैं flower के बारे में आपको detail बता देता हूँ, क्योंकि लेको flower नहीं पढ़ेंगे, तो reproductive organ तक नहीं पहुंचेंगे, reproductive organ तक नहीं तक नहीं पहुंचेंगे, तो उनके बीच में fertilization नहीं होगा, fertilization नहीं होगा, तो जाइगाट नहीं बनेगा, जाइगाट नहीं बनेगा, तो हम लोग sexual reproduction कैसे पढ़ेंगे, तो sexual reproduction पढ़नी के लिए हम लोगों सबसे पहले flower पढ़ना पढ़ेगा, तो मैं flower का detail आपको बता देता हूं, लेकिए flower क्या होता है, flower basically चार basic parts से मिलकर के बना है, flower basically कितने parts से मिलकर के बना है, चार basic parts से मिलकर के बना है, सबसे बेला part जो होता है, वो होता है, saples, right, दूसरा जो important part होता है, वो होता है, petals, clear और एक और सबसे important part होता है, वो होता है, stamen, clear, और अगला जो सबस नाम है पिस्टिल, दूसा उसका नाम क्या है पिस्टिल, मैं दुबारा बोल देता हूँ, फ्लार बेसिकली चार चीजों से मिलकर के बना है, एक होते हैं सैपल, एक होते हैं पैटल, एक होते हैं स्टैमन, एक होते हैं हमारे स्टैमन, या एक होते हैं हमारे कारपल, और कारपल अगर मैं एक फ्लार के बारे में बात करूं, ध्यान से देखेगा, मैं फ्लार का डाइगराम यहाँ पर बना देता हूं, अब फ्लार का डाइगराम देखेगा यहाँ पर, अगर मैं एक नॉर्मल फ्लार का डाइगराम बनाता हूं तो ध्यान से देखेगा, यह फ्लार का बता पर अब लोगों शायदी समझ में नहीं आ रहा होगा पर अभी थोड़ी दिर में आपको समझ में आने लगेगा तीकि इफदार के चार पार्ट होते मैं नाम बता दिये सबसे पहला पार्ट है सैपल्स तीक कोई भी शुरुवात में अगर आपने फूल देखा होगा आप खुलावा देखेंगे तबी भी मैं सैपल समझा दूँगा पर जब से जादा अच्छे तरीके से समझ में आएगा जब गुलाब का फूल कली होता है क्या होता है क्ली होता है चोड़ी से नंडी सी कली होती है एक डंडी होती है स्टिक रहती है और उस स्टिक के अंदर दाइ गोतले हैं आज्ञी यह सम्झ पहतं है लिटा इन्थे में से अन्दर होटा यह इसके मशलीं सते को हैं purse पत्या घंज़ गुistani हमें यह एक पत्याMore होता है और इसको चारवा से हरी हरी पत्तियुन में क्या कर रखे होता है कावर एक पत्ति फा सš Two ईरी हरी पत्य सब्सक्राइब पर फार पर बेकशन प्रोड़ करते हैं। हैं सेपल्स होती है किया होती है आपको समझ में आ जा है हैं centro और में आप और समझाओंगा कि आउटर सर्कल का मतलब की क्या होता है और यहां पर छोड़ी पत्तियां देख रहे हैं वो ग्रीन कलर सी पत्तियां जिनको हमने क्या बोला सैपल बोला और उसके बाद क्या होती है आपके बास colored बत्तियां आती है colored यानिकि वो आपके pink color की, red color की इनको हमको लोग क्या बोलते है पैटल बोलते है और उसके अंदर क्या आते है, stamina आते है यानि कि male reproductive organ आता है और उसके बाद हमारा center में को आता है female reproductive organ आता है clear, अभी आमको समझा नहीं रहूँ, सिर्फ बता रहूँ तो देखिए, यह center हिससा है यह outer हिससा है, यह और outer हिससा है और सबसे outer हिससा को है? सबसे बाहर हिससा को है? यह तो, right? यह है हरी पत्तियां इस flower के outer circle में मिलती है तो यह जो होती है इनी को हम लोग क्या बोलते हैं सैपल क्या बोलते हैं सैपल क्योंकि यह फ्लार के आउटर सर्कल में मिलते हैं सबसे बाहर वाले सर्कल में और जब यह प्लांट जब फ्लांट चोटा होता है बड होता है तो यह हरी पत्तिया उसको कवर करके रखी होती है य उनको हम लोग पैटल बोलते हैं, जिन में से जनरली जो है फ्रेग्रेंस आती है, खुश्बू आती है, और डूसा ही काफी कलर्ड, यहनकी ब्राइट कलर्ड की होती है, और यह सैपल्स के अंदर की तरफ होती है, यहनकी पहले सैपल्स होती है, उनके अंदर क्या होती है, पै से किसमें help मिलती है? पॉलीनेशन में help मिलती है अब बहुत सारे बच्चे सोच रहोंगे कि पॉलीनेशन का मतलब क्या होता है? अभी topic आगए आएगा, तो मैं आपको clear कर दूँगा कि पॉलीनेशन का मतलब क्या होता है? ठीके बस इतना सा ध्यान दीजिए कि आप पैटल्स का ही सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है पॉलिनेशन को मैं आगे समझाओंगा कि क्या होता है इसका मतलब इसके इलावा जो मैं नेक्स टॉपिक पर चलता है वो यह है कि फ्लावर का जो तीसरा हिस्सा होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं स्टैमन बोलते हैं फ्लार का जो तीसरा हिस्सा होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं स्टैमन बोलते हैं फिर पैटल के बहाद male reproductive organ ही मिलता है फ्लार के अंदर और यह बहुत सारी संख्या में मिलता है अंदर इसके बहुत सारे number of stamens होते हैं बहुत सारी संख्या में यह मिलता है यह number of stamens मिलते हैं फ्लार के अंदर बहुत सारे मिलते हैं अभी जो यह फ्लार मेंने बनाया है वो एक bisexual आपको साथ शेयर करूंगा, स्टैमन जो होता है बेसिकली जो होता है यहां पर मैं बना देता हूं स्टैमन जो होता है बेसिकली वो दो टाइप दो पार्ट से मिलकर के बना होता है एक तो होता है एंथर क्लियर एक होता है उसका फिलामेंट क्लियर मैं क्या बात कर रहा हूं मैं यह बात कर रहा हूं कि जो सपोर्ट देता है और यह जो ball-like structure दिख रही है आपको, ball-like structure जो आपको दिख रही है, इस ball-like structure को हम लोग क्या बोलता है, enter बोलता है, basically यह filament होता है, यह filament क्या होता है, support देता है, किसको देता है, enter को support देता है, enter को, तो यह filament है यानि कि stick like जो structure होती है उसको तो बोलते है filament और उसके ऊपर एक ball like structure होती है उसको बोलते है enter और वो enter को क्या देता है यह filament support देता है अब enter के बारे में discuss करूँआ कि enter क्या होता है basically यह जो enter होता है enter के अंदर bag like structure होती है यह जो enter है इसके अंदर क्या होती है bag like structure होती है और उस bag like structure को हम लोग क्या बोलते हैं यह enter के अंदर क्या होता है bag like structure होता है मैं क्या होता है बाइग लाइक इ legislature क्लिह और वह ज्रुब देट और वसको बलते हैं उसको लुच क्या जर्व क्या बोलते हैं रख स्क्षरण और बम a भिए जया पौईक की structure होती है यह जो ball वाली swollen tip है swollen मतलब सूजी हुई या fully हुई जो यह tip है यह filament का जो tip है ना यह filament का जो tip है tip मतलब ending point यह सूजा हुआ रहता है फूला हुआ रहता है यानि की ball जाए से रहता है इसके अंदर bag like storage होता है यह यह इसके अंदर bag like structure होती है यह यह इंदर कुछ पार्टिकल्स होते हैं उन पार्टिकल्स को हम लोग क्या बोलता है इस पार्टिकल्स वह पॉलते हैं इस पॉलेंज आपके साहँ निया सब्सक्राइब सब्सक्राइब बहुता है क्या लए रहा हुए जी swollen tape है जिसको हमने एंther बोला जिस एंther के नदर ही अगेन मैं repeat कर रहा हूँ दोबारा मैं बोल रहा हूँ शmonsy हमें साइटों पर जाता हूँ आप screenshot लेला हैं क्योंकि बोर्ड काफी बह है इसका terrorists कर देूट कर देता हूँ कि दोबारा से को repeat कर तो One की बैंप के नामा के नाम से जानते हैं और एक जो फ्रीक चो फ्रींगjachンド का दूसरा नाम क्या होता है पिस्टिल राइट और यह जो पिस्टिल होता है फ्लार का basically क्या होता है female reproductive organ कहलाता है तो मैं अभी इसके बारे में discuss करा था स्टैमन के बारे में बता रहा था मैं वापे से diagram बना देता हूं जहाँ से देख लिएगा यह plant का base होता है और यह आखरी में नीचे नीचे क्या होता है green color की leaves होती है clear यह green color की leaves होती है यह पत्ती ठोड़ी सी ख़राब बन गई इसको अच्छा बना देते हैं green बीच में क्या होता है मेल übructय ओरन रहते हैं, यह में सेंटर के पिर्डर्ग्ण होता है, बूबल सेंटर के अंदर समिदर कंई होता है, ग्ल्र कमें सेंटर के फ सेंटर के adora है तो जिसमें से यह आखरी में सबसे आउटर सर्गिल में कॉन है सैपल और यह क्या है पैटल्स है और यह जो फिलामेंटर स्लाइक इस्ट्चर आपको दिख रही है यही क्या होते हैं हमारे स्टैमन होते हैं इनको हम लोग क्या बोलते हैं स्टैमन नहीं स्टैमन बोलते हैं उस घर चुकषों को भी इन्थर यह जो टीक अब सब आपको बता चुक्था हूं और बोनकर कि च्राइब बोलते ऌालब में खोड़ा सप offers निलाएं कि छोड़ानेट प्रडाक्टिव औरगन बोलते हैं पिर मैं आपके इंतर की कहानी सुना रहा था एंतर की डीटेल में आप लोगों को क्या दी कि जो एंतर है बेसिकली इसके इंदर क्या रहते हैं पहले बैंग लाइक इस्टॉरी यह जिसके अंदर आपको हुए चीज़ें रख सकते हैं तो उस बेगलाएकिय स्थोक्चर को वैम लोग गोलते हैं आजवाएक इस बोलते हैं इस बेगलाएके स्थैले लाइक इस्थार मेर की स्थ्यालिश्जर COLCE ूए का उन्दर रखा य। पार्टिकलन की होता है पाटिकल चोटे या फिर आंप यलो इस कलर के होते हैं, पॉलन ग्रेंज, यह जो पॉलन ग्रेंज होते हैं, यही important होते हैं, इस पॉलन ग्रेंज के अंदर ही कौन होता है, male gamut होता है, इस पॉलन ग्रेंज के अंदर ही क्या होता है, male gamut, जो हमारा main cell है, जो fusion में का करता है, participate करता है, इसी पॉलन ग्रेंज के कौन होता है mail gamet होता है जो fusion के अंदर क्या करता है participate करता है mail side की तरफ से और यह pollen green क्या होते है पेले color क्या होता है ओर इसी के अंदर कौन होता है mail gamet होता है आपको समझ में आगे आगया होंगा एंतर कीछोडी सी detail और दूना आपको यह जो enter होता है ना enter यह by lobed structure होती है कैसी structure होती है by lobed structure कैसी structure होती है by lobed by lobed structure का मतलब ही होता है जैसे मान लेजी यह filament तो इसके ओपर आपको ऐसी structure दिखेगी by lobed दो टुकडों में बटी हुई clear है क्या अब यह जो by lobed structure होती है इसके अंदर दो pollen sec होता है क्या होता है दो pollen sec का मतलब यह होता है कि एक lobed में एक back leg structure दूसरे में क्या होती है दूसरी back leg structure तो basically इसके अंदर क्या होते हैं कितने pollen sec होते हैं कितने थेले leg structure होती है दो clear है क्या by lobed structure है यानि कि दो lobeds होता है दो टुकडों होता है और by lobed structure के अंदर इसके पास क्या होता है पुरा पॉरा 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 सच ये लोब एक पॉलन शेक के अंदर दो खांच हैं इसके अंदर भी दो हैं और उसके अंदर क्या पड़े हुए हैं next part इफ बारका काण्ब कर नाम है पिस्टिल और यह हमारा फिप्लार का फ्लार का बनाया था और ऑस और बाहर की तरफ क्या थे सेपल देन पैटल फिल क्या थे मेल रिप्रड़क्टिव और सेंटर में क्या था आपका फिमेल रिप्रड़क्टिव और था यह सेंटर के अंदर जो था यह पास में क्यों थे आपके मेल रिप्रड़क्टिव और थे और सेंटर में क्या था आपका फिमेल रिप्रड़क्टि जो पहला वाला पार्ट है वो पहला वाला पार्ट जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं क्या बोलते हैं पहले वाले पार्ट को स्टिग्मा बोलते हैं क्या बोलते हैं स्टिग्मा यह वाला जो हिस्सा दिख रहा है राउंड इसको बोलते हैं स्टिग्मा यह जो फिलामेंटर लाग जो स्रक्षRE देख लिए चं पॉल ऑप्र ऑफ को बॉलता है यह जो बॉटम में between एक भी दुधरर confirming आ जिसको हम लोग stigma बोलते हैं यह बड़ा sticky सा पार्ट रहता है कौन सा पार्ट रहता है sticky सा चिपचिपा सा पार्ट रहता है इसको हम लोग stigma बोलते है अगर pollen grain insect के थुरू आ जाए है या हवा के थुरू आ जाए है पानी के थुरू आ जाए है या कीड़े के थुरू आ जाए तो अगर वो यहाँ पर आ जाते है तो यहाँ पर आने के बाद यह surface कैसी होती है stigma के stick ही होती है चिपचिपई होती है वो यहां पर pollen grain क्यों चिरफब जाते हैं डिल्याई लेक्षा तो वो यही पर ढ़ीड़ आएगा तो जब कीड़ा यहां पर बठे से और निकलका इस स्टिग्स पर क्यों चिरफीस पाँ स्टिक हो जाएँगे clear, दूसरा जो पार्ट है हमारा style पार्ट है, इसका कोई special काम नहीं है, यह सिर्फ क्या करता है, ओवरी को stigma से, यह stigma को ओवरी से connect करने का काम कौन करता है, यह style करता है, यह ovary जो है, basically इसके बारे में बता देता हूँ, यह ovary क्या करती है, यह हमारा main part है, चुकि इस main part के अंद इस ओवरी का ही जो है सारा का सारा main role होता है reproduction के अंदर क्यों होता है क्योंकि इस ओवरी के अंदर basically क्या होता है ovule होता है कौन होता है ovule यह जो मैं बना रहा हूँ यह basically ovule ही है इस ovule के अंदर क्या होता है ovule होता है क्या होता है ovule यह एक tough part होता है और इस ovule के अंदर ही हमारा female gamit रहता है female gamit या आप बोल सकते हो excel इसी के अंदर हमारा क्या रहता है excel रहता है बहुत सारे excel रहता है 1, 2, 3, 2, 2, 2 बीच में रहता है फिर वापस 3 corner में रहता है यह भी बाद में discuss करूँगा आप लगों के साथ clear है क्या तो यह ovule के अंदर ही क्या रहता है हमारा main क्या रहता है ovule रहता है tough part रहता है और इस ovule के अंदर ही हमारी कौन होती है female gamit होती है female gamit का मतलब excel यह आपको यह बहुत सारी excel बना रहे है 3 मेने यहां बना रहे है 3 यहां बना रहे है 2 यहां पर बना रहे है इनको ही हम लोग क्या बोलते हैं, xl गोलते हैं, kya बोलते हैं, xl जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, female gamit और आपको ये gamit बगते हैं, अगर समझ में नहीं आ रही है, तो आप मेरे basic वीडियो उसको जा करके देख लिएह, आपको बहुत अच्छे से clear हो जाएगा, मैंने सारी अ एक tough coating होती है, tough part होता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ovule, और इस ovule के अंदर ही, बहुत सारी आपकी क्या रहती है, axles रहती है, बहुत सारी आपकी क्या रहती है, axles यह मैंने आपको बना रखे, 3 ऊपर बनाई, 2 बीच में बनाई, और 3 नीचे बनाई, यह हमारी बहुत स आपको यह पूरा की पूरे चारो के चारो पार्ट समझ में आयोंगे, अब यहां पर जाते जाते दो टर्म्स और में clear करूंगा, जो मैं शायद बातों-बातों में बोलना भूल गया, तो यह आपको समझ में आ गया होगा, और जो important चीज़े वो मैं बता देता हूं, याद को गया बोलते हैं, colored leaves, क्या बोलते हैं उसको हम लो, colored leaves, colored leaves, right, तो मैं आपको दो टम्स बता ना भूल गया, अगर बहुत सारी सैपल्स, यह बहुत सारी हरी पत्तियां मिल जाएं, दुबारा बोल रहा हूं, एक हरी पत्ति को, क्या बोलते हैं, सैपल बोलते हैं, क्या बोलत of sapple clear रिखिया तो उनको हम लोग किस नाम से जानते हैं calyx के नाम से जानते हैं किस के नाम से जानते हैं calyx ये बहुत important term है दुबारा बोल जेता हूँ कि जब सारी की सारी sapples को एकटा करने together साथ में रखने तो उनको एक नई term के नाम से जाना जाता है उसको बोलते हैं calyx वैसे petals के बारे बता हूँ एक colored पती है उसको petal बोल दो बहुत सारी है तो petals बोल दो या पर इसके लिए एक special term यूज की गई है अगर जब बहुत सारी colored पती हैं इनकी petals पत्यों को साथ में together अगर आपको represent करना हो बोलना हो तो क्या बोलेंगे उसको petal को सारी एकटी petal को साथ में आपको एक term देना हो तो क्या बोलेंगे उसको इसका famous नाम है उसका famous नाम है corolla क्या बोलेंगे corolla क्या बोलेंगे corolla दुबारा मैं बोल देता हूँ कि बहुत सारी पैटल्स जब तोगेधर यह नहीं साथ में आजाएं, एक साथ आजाएं, तो एक साथ जब वो आती है तो उनको एक नाम से पुकारा जाता है, एक नाम से यह फेमस है, एक नाम से जाना जाता है, उस नाम को क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, क Corolla Altis, जो कि बहुत premium और अच्छी गाड़ी होती है, तो Corolla, वहाँ से आप नाम ध्यान से याद कर सकते हैं, कि group of pedals, जो बहुत सरे pedals हो, इनका खटा हम क्या बोलते हैं, Corolla Altis, एक गाड़ी है Toyota की, clear है किया, तो आई वोग आपको समझवाया होगा, मैं side मों जाता हूँ, आप इ next topic जो है, जैसे ही आप लोगों ने चारो पार्ट, प्रॉपर तरीके से जैसे ही आप लोगों ने समझ लिए, तो चारो पार्ट समझने के बाद next topic जो है, वो pollination है, pollination के बारे में आपको detail बता देता हूँ, अभी मैंने शाद आपको ovary, ovule, और ovule के अंदर जो है, basically हमारी female इसके बारे में discussion किया, जैसे ही सारा का सारा topic complete हो जाता है, तो उसके बाद हम लोगों पढ़ना है, pollination, तो pollination जो topic है, वो बहुत important है, इससे बहुत बार question आया है, मैं समझा देता हूँ, pollination का मतलब क्या होता है, देखिए, flower के अंदर क्या होता है, मैं दुबारा से diagram मना दे देखिए, मान लो, यह एक पेड है, यह एक पेड है, और इसकी ब्रांच है, clear, इस एक ब्रांच पे, basically, एक flower हुआ हुआ है, यह एक फ्लार हुआ हुआ है, और इसी ब्रांच पे एक और जो है, फ्लार हुआ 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 है, यह एक ही प्लांट है, एक ही प्लांट के एक ब् अब आपको पता है कि एक flower के, मान लीज़े, यह दोनों जो flower हैं, वो कोई भी मान सकता है, आप इसको unisexual भी मान सकते हो, दोनों flowers को, आप इन दोनों को bisexual भी मान सकते हो, मुझे उसे कोई लिगना देना नहीं है, clear, जो मैं आपको समझाना चाहरा हूँ, वो यह बताना चाहरा ह आपको पता है कि साइट में क्या थे मेल रिप्डॉक्टिव और बीच में क्या था फीमेल रिप्डॉक्टिव और तो मेरा में मुद्दा क्या है अंदर क्या होती है बटा ओवियूल होती है और ओवियूल के अंदर हमारी में क्या रहते है फीमेल रिप्डॉक्टिव और उसके एंथर से यहां से पॉलन गरेन निकल करके किसी बीटरीके से चाए वो हवा ओ चाय किसी आउणवर के थुरो चाय वो पानी के थुरो हो थे पोले नहीं फारवा के खुर। कीड़े के खुर। जानवीड के तुरू या विंड के थू रू हवा के तुरू या इन्स के तुरू और ये निकल कर से इस्ञे कर और reproductive organ की कहां पर पहुmn जाए, stigma पर पहुंच जाए, Aww। कहां पर पहुंच जाए, stigma पर पहुंच जाए, तो स्कूल प्रॉसेस को हम वोगो क्या बोलते हैं, Now, क्या हो सकता है । यह plant है, इस पे जो फ्रानलाव लग रहे हैं, अब यह हो किसी वज़े से रहा है या तो हवा की वज़े से या पर इंसेक्ट की वज़े से या फिर आपके पानी की वज़े से या फिर किसी जानवर की वज़े से इनके किसी भी वज़े से यहां पर आ गया अगर वह आ जाता है तो उस प्रोसेस को बोलते है पॉलिनेशन यह इंपॉर्डेन नहीं है अkal bijौड़ेर उच्छी इंपॉर्ड़ेंट्र टाइप्सूर्दंत्र किया वाल कोफीने इश्टान को रॉता है एक्चुली पॉलिनेशन जो है वो दो टाइप का होता है बहुत जादा इंपॉर्टेंट है इससे बहुत बार कोशन आया है बोर्ट के अंदर कि पॉलिनेशन जो है बेसिकली कित्या डैप्स का होता है दो डैप्स का पॉलिनेशन होता है और यह जो पॉलिनेशन है वो दो ट को confusion रहता है क्योंकि NCRT के अंदर भी जो इसकी definition लिखी हुई है वो भी proper नहीं है इससे proper clear हो नहीं पा रहा है तो मैं आपको बताऊंगा कि self-pollination और cross-pollination में फरक क्या होता है द्यास देखेगा मानली जी ये एक पेड़ है ये एक पेड़ की branch है और उस branch पे दो फूल है clear अ निकल करके कहां से निकलेगा इसके male reproductive organ से निकलेगा और इसी flower के stigma पर आ जाए इसी flower का जो female reproductive organ है उसी के कहां आ जाए stigma पर आ जाए दुबारा से समझारों में क्या बोल रहा हूं ये एक plant है ये उसकी branch है उस पर दो flower है for example तो पहला वहला flower को मैं क्या बोल रहा हूं कि मानली जी ये bisexual flower है तो इसके इंदर male reproductive organ भी होगा और female भी होगा तो इसके male reproductive organ से कहां निकल गया पॉलन गरे निकल गया और इसी flower के female reproductive organ की कहां आ गया सिग्मा पर आ गया या तो ये बोल सकते हैं या फिर इस flower के अच्छा ये भी bisexual मान लो या unisexual मान लो जैसा आपको लगता है वैस मान लो तो दूसरा क्या बोल रहा हूं मान लीजिए इस flower के male reproductive organ से pollen grain निकल करके इसी plant के दूसरे flower पर दूसरे इसी plant के दूसरे flower पर जिसके पास क्या है female reproductive organ है उसकी stigma पर जाकर के pollen grain क्या हो जाए चिपक जाए तो ऐसे pollination को बोलते हैं self pollination बहुत तो वो समझ में नहीं होगा मैं दुबारा से repeat कर रहा हूं जहां से देखेगा यह एक ही plant है एक plant की एक branch है उस पर दो flower लगे हुए कितने flower लगे हुए दो flower अगर इसी flower का pollen grain निकल करके इसी flower पर आ जाए या फिर इस flower का pollen grain निकल करके दूसरे flower पर चला जाए पर वो दूसरा flower भी इसी plant का होना चीए द इस flower का pollen grain निकल करके इसी flower पर आजाए या फिर इस flower का pollen grain निकल करके पडोस वाले flower पर आजाए पर वो पडोस वाला flower भी इसी plant का होना चाहिए तो ऐसे volunteering को बोलते है self-pollination यानिकी एक इक ही plant होना चीए तो अगर एक ही full का निकलके एक में चला जाए या एक full का निकल इकल पॉलन ग्रेन निकल करके इसी फ्लार के फीमिल रिप्रक्टिव औरगन की सिग्मा पर चला जाए या इस फ्लार का मेल रिप्रक्टिव औरगन से फॉलन ग्रेन निकल करके इसी फ्लार के दूसरे फ्लार के फीमिल रिप्रक्टिव औरगन की सिग्मा पर चला जाए तो दोनों Wall-E McGeasys का क्लानियाँ से था सुनिए का एक ही house के निमाग एक ही फिलय का प्रॉलनके निकल करके ओहीं चला जायं सुर्ण जयरें यह आपका एक प्लांट है, मैं यह आपके दूसरा प्लांट भी बना देता हूँ और यह इसकी प्लांच बना दी और यहाँ पर मैं ने कर बना दिया एक फूल बना दिया, क्लियर, एक फूल बना दिया में टाइगरम को मिटा देता हूं मनायई डाइगरम बना देता हूं यह भूर रम नाको बना देता हूं उसकी बी ऐसे ब्लाट इइस वोगा क्रोंस हूं कि एक वे साधर निकल के दूसरे डूसरे से धूर तक अगर Palnegane चला जाता है तो इसको बोल से निकले है और दूसरे गे। female reproductive organ की stigma तक पहुंच जाएगा plant ही चेंज हो गए, एक plant के फ्राड से दूसरे plant के फ्राड तक तो उसको हम क्या बोलते हैं, cross pollination क्या बोलते हैं, cross pollination I hope आपको यह समझ में आया होगा, मैं साइड में हड़ जाता हूँ उसके बाद मैं आपको fertilization topic जो है clear करूँ आप इसका screenshot ले लिजिए, one, two, three आपने screenshot ले लिया हुआ, जो next topic है हमारा कि जैसे ही आप pollination तो हो गया, यानि कि male reproductive organ से pollen grain जो है transfer हो करके कहा आ गया है, female reproductive organ की stigma पर आ गया है, तो अब इसके बाद next process क्या तो जो next process है वो होता है, fertilization fertilization आप लोग अगर मेरे basic topics को देखेंगे, video lectures को देखेंगे, अगर देखना चाहते तो link जो नीचे description box में दिया हुआ है, वहाँ पर भी click करके आप लोग देख सकते हैं, जो भी basics आप लोगों को शुरुबात में समझाया थे, अपने video lectures के अंदर basics का मतलब क्या है, what is the meaning of fertilization, जिको pollination हो गया, यहां से यहां पर आ गया, तब हम लोगों को fertilization पढ़ना है, तो fertilization का मतलब क्या होता है, कुछ भी नहीं male gamet, यानि कि जो male, हमारा जो male का सबसे importance है वो, और female gamet, यानि जो female का सबसे importance है, वो, वो आपस में क्या हो जाए, fuse हो जाए, यानि कि मिल जाए, उसको क्या बोलते है, fertilization, और दोनों के मिलने से एक नई cell develop हो जाती है, उसको बोलते है, जाएगाट, और जाएगाट के अंदर capability होती है, पूरा का पूरा plant develop करने की, राइट है quello में यह जो खोंवलना है, यहाँ पर का उनग जया, यहाँ पर आपको पता है कि फीमेल रेप्ड़क्टिव और ऐधं के ननर हमारा क्या होता है, और कि यह सब्सक्राइबस फीमेल को जाए यहाँ हाँ, आपको पता है, यह जाद통 Carte आपको पता है अंदर क्या रहता है अंदर रहता है Caval the Mafia ृबि उप्ल और उपिया मैल क्या होते हैं आपको पता है कि यह जोstar है ये पुरा और कि रहता है कवर रहता है पूरा पूरा यानि कि यह जो पूरी की पूरी जो ओवरी ना यह तो zthis वह पाइल बहुत इंप्वर्डन्ट तर्म है माइक्रो पाहिल दुबारा से बोल रहाँ कि रहां कि पूर्स इस तर्म को माइक्रो pile, दुवारा बोल रहा हूं कि क्या बोलना चाहर हूं, मैं जहां से दिखेगा कि अंदर तो क्या है बहुत सारे excels है, बहुत सारे जिएject क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, जिस बोलते हैं, और ये oval चारो तरफ से cover रहता है बंड़ंक से बना देता हू nit, उस छेट से हम लोग क्या कर सकें अंदर एंटर कर सकें उस छोटे से छेट को हम लोग क्या बोलते हैं माइक्रोपाइल बोलते हैं क्या बोलते हैं माइक्रोपाइल क्या बोलते हैं उस छोटे से छेट को माइक्रोपाइल बोलते हैं ध्यास देखिएगा यह अंदर बहुत सारे जो female gamits है यह female हमारे जो egg cells है यह क्या करते हैं एक chemical release करते हैं और वो जो chemical यह लोग करता है उस चूब को हम लोग क्या बोलते हैं पॉलन ट्यूब जहां से देखिए यह अंदर के जो एक cell है वो एक chemical release करते हैं और chemical उपर की तरफ जाता है और पॉलन ग्रेंड को क्या करता है एक्टिवेट करता है इस chemical की smell उपर तक जाती है फ्रेकरेंस की और पॉलन ग्रेंड क माइक्रोपाईल के धुरू होती हुई सीधा कहां कर चली जाती हैं अंदर की तरफ एंटर कर जाती है और की तरफ और अब हमारा यह जो पॉलन ग्रेंड के अंदर जो male gamet है वो male gamet यहांसे होता हुआ होता हुआ हो इनलीजे यहां पर आ गया तो यहां पर अक्षली NCRD के तो बहुत जाते हैं और इस mail gamit को यहां से उता हुए दिखाया गया है और यहां पर इसको मार्ण भी कर रेहा है mail gamit क्या कर रखा है उसको मांग भी कर रखा है कि यह कौन है male gamut चुकि pollen grain में उपड से male gamut आता है और tube के तूरू आता हुआ आता हुआ यहां से घूमता हुआ जहां से देखेगा क्योंकि pollen grain जेंटर male gamut होता है और आता है यहां पर एतने सारे ना बना करके एक बना देता हूं अच्छाHere बना धूक्ताम हूं कि मैं अंदर इतने सारी क्यों बनाए बात में बताब आँव आपको रहाइठ यहां पर अपना पास क्या पहंण गया आ나ptर की तरफ fusion process क्या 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 क बनी है इसको तो हम क्या बोलेंगे जाइगाट क्या बोलेंगे जाइगाट यह बोल जगते हैं कि यह जाइगाट fusion process के थुरू बना है और fusion process को क्या बोलते है फटिलाइशन और इसको हम क्या बोलते हैं जाइगोट क्या बोलते हैं जाइगोट अब यह जो जाइगोट है दीरे दीरे क्या होता है यह जाइगोट की से डिवाइड होती है एक से दो दो से चार चार से आठ आठ से सोला सोला से बत्तिस डिवाइड हो करके बड़ी होती जाती है अब यह बड़ी होती जाती है क्योंक प्लांट क्लियर है क्या या फिर हम लोग क्या बोसकते हैं इसके अंदर प्लांट एंब्रियो है कौन है प्लांट का एंब्रियो प्लांट एंब्रियो है जो की बड़ा हो करके नया प्लांट बना लेगा राइट अब आप देखो क्या होता है यह आजू-बाजू की जो ओवि अपनी surface को hard कर लेगी, tough बना लेगी, coating कर लेगी ताकि अंदर का जो जाएगोट है, वो क्या हो जाएग, सुरक्षित हो जाएग safe हो जाएग, तो ये ovule क्या है, बाहर क्या होता है, बिल्कुल tough coating बना लेता है और इस seed के अंदर, ये हमारा कौन है, future plant, embryo clear है क्या, और दूसरी बात, सबसे पहरी बात, अब finally पता है क्या होता है, ये सारा, ये stigma, ये style, ये आजुबाजु की पतिया, पैटल, ये सैपर, ये base, ये सब जड़ जाएगे, सिर्फ क्या बचेगा, ये ओवरी बचेगा, मैं यहाँ पर diagram बना देता हूँ, यहाँ आपके बास, सिर्फ क्या बचेगा, ये ओवरी बचेगा, देखिए, तो आप लोगों को मैंने क्या बताया, कि ये जो basically ovule tough coating बना देता है, जिसको हम बहुते है, seed, और अंदर हमारा क्या होता है, future plant होता है, embryo होता है, और ये सारी चीज़े क्या हो जाते है, जड़ जाती है, तो मैं यहाँ पर एक नए diagram बना करके आपको बता देता हूँ, कि मैं क्या बोलने के कोशिश कर रहा हूँ, ये देखिए, ये ovary हमारी है, क्या है, ये सारे male reproductive organ, ये सब क्या हो जाते हैं, जड़ जाते हैं, और ये ovary क्या हो करती है, डेवलप होती है, ये मिचौर होती है, ग्रोट करती है, और आगे जाकर के इतना development लेती है, इतना ग्रोट करती है, इतना मिचौर करती है, कि यही तो अब आपको समझ में आया होगा कि जो plant की category इसको angio sperm क्यों मोलते हैं क्योंकि जहाँ पर flower नहीं है वहाँ पर fruit नहीं बन सकता क्योंकि आपको पता है कि flower के अंदर female reproductive organ जो होता है वही जाकर के fruit बनाती है और fruit के अंदर को नाता है बीज आता है और बीज से ही नया plant develop होता है तो बिना flower के reproductive organ नहीं होगा तो हमारा आगे जगा के fruit नहीं बनेगा नहीं seed बनेगा तो basically आप लोगों को पता होगा कि मैंने शुबात में बोला था कि ये सरिफ sexual reproduction क्या होगा angio sperm के अंदर मिलेगा च्योंकि flower होनी के अंदर मिलता है और मैंने आपको बताया था कि angio sperm का मतलब क्या होता है angio का मतलब होता है covered in fruit और sperm का मतलब क्या होता है seeds तो ध्यान से देखिए इसके अंदर हम लोगों ने क्या पढ़ा basically यही तो पढ़ा seed जो है अंदर वाला ये पूरा का पूरा कौन है हमारा ये हमारा पूरा का पूरा कौन है seed जो की cover है किसके अंदर यह fruit के अंदर इस fruit के अंदर basically कौन cover है seed cover है तो seed अगर fruit के अंदर covered है और ऐसे category के fruits या seeds जिस plant में मिलते हैं जो plant की category यह डेवलाप करती है उनको क्या बोलते है गजियो草 sperm angio मतलब covered in fruits sperm मतलब seeds यहनकी जिनके बीच fruit के अंदर होगे उनको angio sperm बलेगा angio sperm बोलते हैं और यह वही सब चीज़े लिखी हुई है आप लोगों को I hope समझ में आया होगा यह पुरा का पुरा context पुरा का पुरा concept आप लोगों को समझ में आया होगा मैं side में बाट जाता हूँ आप इसका क्या ले लीजिए screen shot ले लीजिए और जाते जाते एक छोड़ी सी बात और बता देता हूँ कि आप लोगों को पता है कि अगर यह fruit आप खा ले और यह जो आपका seed है इस seed को जब proper favorable condition मिल जाएंगी यह fruit आप खा ले है और beef निकाल ले है तो इस beef को अगर proper condition मिल जाएंगी suitable condition, favorable condition light, humidity इसको soil मिल जाएगा humus मिल जाएगा इसको card मिल जाएगी तो यह seed क्या कर लेता है seedling क्या कर लेता है seedling का मतलब आप लोग समझते है यह क्या कर लेता है स्ट्रीज कर लिता है और स्ट्रीज का मतलब आप लोग समझते हैं स्ट्रीज Kardashian का मतलब यह होता है कि स्चीड में से उपरकी तरफ क्या निकलने लग जाएगी shooting क्या निकलने लगजाएगी जिस process com क्या बोलते है, rooting बोलते हैं, क्या बोलते हैं, rooting बोलते हैं, दुबारा बोल रहा हूँ, तब इस seed को proper condition मिल जाएंगी, क्या मिल जाएंगी, proper condition मिल जाएंगी, तो यह क्या करने लगता है, develop होने लगता है, और इस seed में से उपर shooting और नीचे से rooting होना start हो जाएगा, उपर सीड में से रूटिंग और शूटिंग होना उस प्रोसेस को क्या बोलते है जर्मिनेशन जब इसको फेवरेबल कंडिशन मिल जाती है क्लियर है क्या दुबारा मैं बता देता हूँ अगर आपको वाड़ आगरम नजर नहीं आ रहा हो तो कि ये सीड जो है न इस सीड में से तना निकलने लग जाता है जड़े निकलने लग जाती है इस तने को निकलने को का बोलते है शूटिंग और रूट को निकलने को बोलते है रूटिंग क्लियर है क्या तो ये प्रोसेस बेसिकली क्या किलाता है जर्मिनेशन क्या किलाता है जर को favorable condition मिल जाएंगी humidity water light humus mid tea nutrient तो इस में से उपर की तरफ तना नीचे की तरफ जड़ने ही निकलने लग जाती यानी rooting और shooting दोनों इस स्टार्ट हो जाता है इस प्रोसेस को बोलते है germination seed food गया germinate कर गया राइट और ये rooting होना shooting होना यह क्या कर आता है settling क्या कर आता है じゃあ telling केर ओंद्र से ओन्धशन मिल गई है यह स्टार्ट हो गया और इस पूरे process को क्या बोलते है germination क्या बोलते है germination sino to Admissions में फरक कितना सा बह्या suced में c безर्फ Has parce चीज़ें लीजिए and thank you so much please इस वीडियो को comment इसमें कीजिए अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो हम लोग उस पर वीडियो बनाएंगे और आप comment कोई अच्छा comment भी कर सकते हैं अगर आपको सच में help मिल रही है आपको topic लिए और और है कर सकते हैं अगर आपको